सेट्स पे देखते हैं कोश्चिन क्या कहता है यह कोश्चिन कहता है कि let u is equal to this u जैसा मैंने आपको बताया था कि u होते हैं universal set मतलब यह जूलियम notation उस कर देते हैं मान लेते हैं कोई भी set है u u contains 1, 2, 3, 4, 5, 6, a contains 2, 3 and b contains 3, 4, 5 हमें क्या क्या निकालना है एड़ेश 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 निकालना है तो देखते हम इसको कैसे अप्रोच करते हैं सबसे पहले हमारा एड़ेश क्या होत यूदिवर्स्न सेट क्या है हमारा ? 1,2,3,4,5,6, माइनस 2,3 सेट को माइनस करने का मतलब है59 से वोमेंस करने का मतलब है .. तो यू में हमाँ अमारे पास सिंबिली देखने है कि A में क्या-kya है ? AWU हैमें 2 है यू में भी है acieट दिया A में 3 है U में भी है खाट दिया बस कुछ नहीं बचा कौन से elements बचे हमारे पास 1, 4, 5, 6 ये हो गया हमारे पास A dash लिख देते हैं यहाँ पे 1, 4, 5, 6 ठीक है अब हमें निकालना है B dash B dash क्या लिखेंगे हम इसी तरह से B dash लिखेंगे हम U minus B U क्या है हमारे पास 1, 2, 3, 4, 5, 6 minus B क्या है हमारे पास 3, 4, 5 लिखते हैं फिर 1 मदब काटना है हमें 3 यहाँ पे है यहाँ पे भी है काट दिया 4 है काट दिया 5 है काट दिया कुछ एक्स्टा है नहीं है ठीक है क्या क्या बचा 1, 2, 6 तो यह 1, 2, 6 क्या हो गया हमारा B dash अब क्या निकालना है हमें A dash intersection B dash intersection क्या होता है A और B में जो element common है हमें सिर्फ उसी के बारे में लिखना है तो A और B में क्या common दिख रहा हमें 1 है इसमें भी 1 है लिख दो इसमें 4 है इसमें नहीं है नहीं लिख सकते इसमें 5 है इसमें नहीं है नहीं लिख सकते इसमें 6 है इसमें भी है लिख दिया तो यह 1 और 6 जो है यह हो गया हमारा A dash intersection B dash नाव A union B A union B तो A union B को हम किस तरह से लिखेंगे A union B है यह मारा मतलब A और B के हमें सारे elements लिखने है बट कोई element repeat नहीं करना कैसे लिखेंगे हम A union B उपर से लिखना स्टार्ट करते है A union B का 2 लिख दिया 3 लिख दिया A के सारी elements आ गए अब हमें B के सारी elements लिखने है 3, 4, 5, 3 हम लिख चुके हैं रिपीट करने की जरूत नहीं है 4, 5 This is A union B अब एक चीरा आप नोटिस करो जरा हमें A union B का कॉंप्लिमेंट लिखता हम A union B का कॉंप्लिमेंट तो हम A union B के कॉंप्लिमेंट को किस तरह से लिखेंगे U minus A union B सिंपल U के 1, 2, 3, 4, 5, 6 minus A union B के 2, 3, 4, 5 minus कर दिया हमें minus कैसे करेंगे इसमें 1 है यहाँ पर नहीं है हमें जो minus करने उस वाले element को देखते हैं इसमें 2 है यहाँ पर भी है काट दिया 3 है काट दिया 4 है काट दिया 5 काट दिया अब हमारे पास कौन-कौन से elements बचे 1 बचा 6 बचा आपने एक चीज़ नोटिस की एक लोग पड़ा होगा आपने D Morgan's law by chance हमने उस लोग को प्रूव कर दिया D Morgan's law क्या कहता है A dash intersection B dash is equal to A union B whole का intersection this is our ये होता है हमारा D Morgan's law जिसको हमने भी प्रूव किया आप जिसको हमने भी नोम